गुड बॉर्णिंग स्टूडेंट्स, हाव आर्यू, अधरे सीनियर स्केंड इसकल में चल रही ओनलाइन क्लासिस के तहत में, आज आपको सेकंड क्लास में मैथ में अक्सराइज 1.1 का C पार्ट करवाने जा रही हूं, तो पहले पार्ट पहली वीडियो में अपने A और B पा हूँ है, उससे जो पहले जो नंबरिंग आती है, वो हमें यह आपर राइट करनी है, तो हमें दिया हूँ है 118, आगे सरकल बनाके बॉक्स खाली छोड़ा हूँ है, तो 118 से पहले आती है 117 जो मैंने फिल कर दिया है, सेकिंड है 172, इससे पहले आती है 171, थर्ड सम, 200, 199, 4 सम, 107 से पहले 106, 134 से पहले 133, 6 सम है 150 से पहले 149, तो यह हमारा C पार्ट कम्प्लीट हो गया, आगे करते हैं D पार्ट, write the number that comes after, after के बाद, जो हमें दी हुई नंबर है, इसके बाद जो नंबर आती है, वो हमें write करनी है, तो फर्ड सम है 103, 104, सेकिंद 190, 191, थर्ड सम 171, 172, 111, 112, फिफ्ट सम 169, 170, शिक्षम 129 के बाद 130, यह हो गया हमारा D पार्ट, कम्प्लीट, फिर आता है A पार्ट, write the number that comes in between, between के बीच में जो, जो राइट नंबर हमें दिया हुई, नंबर जो लिखी हुई है, उसके बीच में जो नंबर आती है, वो हमें write करनी है, तो हमें दिया हुए 108-110, जो इनके बीच में जो नंबर आती है, 108 और 110 के बीच में आएगी 109, तो मैंने यहां फिए write कर दिया है, second sum, 179-181 के बीच में आती है, 180, three sum है, 112-114 के बीच में 113, fourth sum, 125-127 के बीच में आती है, 126, fifth, 164-166, 165, six sum, 196-198, तो 196 और 198 के बीच में जो हम नंबर आती है, 197, तो बच्चों, आज के लिए इतना ही, आप अपनी books में यह before, after, between, तेनो पार्ट कम्पलीट करे, and, thank you.